इन्दरा गांधी ने डिसाइड किया कि हमें क्या बनाना है पर्माडू बंब बनाना है कब डिसाइड किया इन्होंने 1974 में बट उस समय हम लोग उतना डेवलाप नहीं थे तो हम लोग यहाँ पर माई 1974 पर्माडू बंब का परिक्षण करने के लिए सुची लेकिन 1974 में हम लोग उतना डेवलाप नहीं थे 1974 में हम लोग यहाँ मोटर साइकिल नहीं थी बढ़िया राजदू तुस्टू टाइप का थी समुहाँ फिरीडम तो इधार आया है उन्होंने पोखरन में पर्माडू परिक्षण किया लेकिन गल्ती से वो उतना सक्सेस नहीं हुआ जितना होना चाहिए था उस दे करके रह गया और पकड़ा गये हम लोग अब अमेरिका हम लोग पर दबाओ बना दिया अमेरिका ने एक नियम बना दिया CTBT और CTBT Comprehensive Testment Treaty कोई भी व्यक्ति परमाडू बम का परिक्षण नहीं कर सकता है और बैल लगा दिया ना आपको जल पर परिक्षण करने देगे ना थल पर परिक्षण करने देगे ना हवा में परिक्षण करने देगे पूरा बैल लगा दिया और NSG बना दिया National Supplier Group Nuclear Supplier Group कि कोई भी देश भारत को मतलब यूरेनियम नहीं देगा तो हम लोग यूरेनियम में नहीं था चोरी छुपे हम लोग यूरेनियम मंगाते भी तो CTBT था परिक्षण करने नहीं देगा भारत ना NSG को माना है ना CTBT को माना है और NPT लगा दिया Nuclear Non Profiloration Treaty नापकी अप्रसार संदी की कोई भी देश दूसरे देश को मतलब टेक्नालोजी नहीं बेचेगा कि पार्मारू बं बनता कई से मतलब साला चुट्टा चारोर से घर दिया कभी कभी गरिया देते हैं हम मसीन थोड़े हैं कि जो सेट कर दिये वही बोलेंगे देश पर बात आती है तो हम सब भुला जाते है तुम बनाओ परमारू बं कोई दिक्कत नहीं है हम लोग दिवाली बला धुगदुगवा बनाएंगे हैं मतलब एन पीटी क्या कहता है नुकलिया नॉन प्रोफिलरेशन ट्रीटी ना भी की और प्रसार संदी कि कोई देश दूसरे देश को परमारू टेक्नालोजी नहीं नहीं करेंगा और यूरेनियम उसी को सप्लाई करेगा जिसने सीटी बीटी पर साइन किया कि हम परमारू बं का परिछडे नहीं करेंगे तो बनाके थोड़े होता है एक बार पटके उठके तर नहीं समझ में आगा काम कर रहा है कि नहीं पता जला बनाके रख लिया है युद में पटके तो धूआ देके रह गया हूँ तो एक बार परिछड़क मतलब चार ओर से हम लोगो घेर दिया था अब भारत वाले बैग्यानी भी तो मतलब है सब उसी हिसाब करना भारत वाले ने का कि एक काम कीजे एक रा समझ में नहीं करते, रहा है अमरीका से कखे तु हमारे यह परमारु बिजली घर लगाओ इंद्रा दिती नहीं अमरीका को फुसलादी कर दो कि दिके गुजरात में हमारा तारापुर जगह है, वाहा पर्माडू बिजली घर लगाना है, उसमें बिजली भनेगा, लैट बति जलेगा! आप बिजली घर लगाईगे, सुने हैं कि 300 करोड का खरक्चा आता है, जब कि 2200 करोड का खरक्चा आता था तो अमेरिका लपलपा लपागे और जबादय बेना मुलाई तो रिट वादाधी है महिला कह हो सकता है महिला को कोन को समान फिरी में कहें तो कहें कि दूगो दिदtail अमेरिका स्वर्योग कर दिया हम पुरा पर्मारु बिजली घर गहरा देंगे बिजली बनेगा आपके हाँ भुग भुग वा लाइट जलेगा अधम तारापूर में उनिस सब भाथतर में बिजली घर लगा दिया अब बिजली घर चलेगा कईसे इंद्रा गांधि काम किजिए जो बिजली घर लगा है नो उखार के लिए अपना ठेका केंजिल का अरे भाइया तु लियाओ ना उखाबा हम लोग ने डिसाइड करेंगे इसको भड़काना की दर है इदर अधर आया 1922 में तारापूर में उधर तयारी चल लए थी हम लोग ने उसमें से निकाल के इसमें भड़का दिया, बाद में पता चला, गल्ती हो गया, अमरिकों अहुसियार निकला, जो यूरेनियम बिजली घर में लगता है, वो 20% इंगरीच रहता है, अब परमाडु भम में 80% इंगरीच चाहिए होता है, हमसे गल्ती हो गया, सुर अब क्या हो, अब इस सब 75 को नियम लगा दिया, हम लोग को कोई देता ही नहीं था, तो बस अब भारत में वज्ञानी, इंदरा गादी ने प्रोग्राम को कैंसल नहीं किया, का के बनाईए, अब भारत में धीरे धीरे आगे गये, एक से एक वज्ञानी क मिल गये सब, उसम मिल गे हमारी एपीजे अब्दुलकलाम, सोने पे सुहा गया, इन्होंने परमाडू बम बनाने की पूरी तयारी कर ली, अब तब तक लेकिन कोई भी परधानमंत्री डरे उनलोग को खुली छूटे नहीं देता था कि परमाडू भारत में था था, क्योंकि अगर फूस हो ग तो आप तो पीटा जाएंगे, जापान पर परमाडू बम मार दिया था अमेरिका, जापान चुपचप देख लिया था, जापान के पाद परमाडू बम रहता न, अरे बाप रे बाप, उनको तो देखाया रहा था, जापान हूँ मार मारा रहता न, जिसका कोई हतना, कुछ भी हो जाए कुछ भी हो जाए हमारा देश रहना चाहिए आज की नेता रियालिटी बताते हैं अटल हम जो लोग हम और आप उस पीडी में से हैं जिन्होंने एक साथ दो-दो महापूरुस को अपने देश में देखा राश्कपती की रूप में एपी जे अबदुलकलाम प्रधानमंत्री की रूप में अटल वियरिवाच पही और ये सोभाग प्रिथवी पर आप किसी को नहीं मिलने वाला है क्योंकि ये ऐसे लोग थे जिनका अपना परिवार बाल बचा कुछ ने देश ही समझा मतलब देश है मतलब देश है यहां पर और कुछ नहीं यहां प आपको हमारे परमीशन की जरूरत ही नहीं है आपको जो करना है करिया हमको नहीं हमको बस परमाडू बंद चाहिए हमारी सरकार रहे चाहे सरकार गिर जाए और रियलिटी में है भारत में अटल वियरिवाच पही अगर परमाडू परिक्षण नहीं करते तो भारत पर अमेर पावर करना पड़ेगा यहां पाइसे चम्चागीरी करने से किसी का नाम लेते हैं लेकिन बिरोधी भी जीन का नाम लेते हैं ऐसे महापूरुष थे अटल विया रिवाच पी एपीजी अब्दुलकलाम कोई है जो गरी आएगा उसे अपने विचरा सरमा जाएगा किसको बोलेगा उन्हें ने खुला छूट दिया और कहा कि जो करना है करिया एपीजी अब्दुलकलाम कोई ठीक है लेकिन अमरीकवा को पता चल गया किसी अपीजी अब्दुलकलाम चल गया हुआ है इपका सफल कर देगा तो उसने उसके सेटलाइट छोड़ दिया अमेरिका से सेटलाइट छोड़ा और भारत के ऊपन निगरानी के लिए अब यहीं घलती कर दिया अम्रीक वा सब्सुरत08 ऐपीजी अब्दुलकलाम को फुस लाने के लिए नासा बुलाया है आये नासा आये टो ए पिजे अब्दुलकलाम चल ग नासा का है एका हेड हम का कर एंगे हमने नबाल बाच्चा नगुच एक कगो चीज है मेरे लिए मेरा दुनिया में कुछ नहीं है केवल और केवल मेरी भारत मा है, आप वो भी छीन लेंगे हमसे, आईशा थोड़े हो सकता है, उन्होंने का नहीं, और यहीं सचुरा उससे गलती हो गया, वहीं पर उन्होंने देख लिया, ता कि अमेरिका ने भारत के उपर क्या लगा रखा है, सेटलाइट मोनिटरिंग के लिए, और वहाँ पर उसने अमेरिका की सबसे बड़ी गलती हो गई, यहाँ आने एक बाद उन्होंने बता दिया, देख भाई, आम जो जो काम कर रहा है, सारा अमरीक बाद क्या कर रहा है, सेटलाइट से देख रहा है, तो सब वग्या निकासर ले, बढ़काने से पहले, तयारी क करना पड़ता है, देख रहा है, अब क्या किया जाए, तो कहीं की देख भाई, इस अमेरिका की सट्लाइट जाता है, दुबारा घूम के आने में लगभग एक देख गंटा का गयप हो जाता है, इसी बीच में जो करना है करो, कहें कि देख घंटा में कोंची करेंगे, तो अटल विया रिवाच भई ने खुला छूट दिया था किसको? एपीज अब्दूलकलाम ने कहा दिया ना कि एक काम कीजे एलान कर दीजे कि यहां मिलिट्री एक्सरसाइज होने जा रहा है सेना यहां युद्ध भ्यास करेगी कैसे युद्ध लिया जाता है एगदम ओरिजिनल युद्ध का मैदान अब युद्ध में कही घर भन रहा है तो कोई पूछ रहा है कहाए लिए बन रहा है तो इसी पे जो बम मारके प्रेक्टिस करेंगे घर नहीं बन रहा था इसलिए बन रहा था कि परमाड़ूबं कितना खतरनाक होगा लोगों को लगा कि फोज इस पर मार किया देखेगी कितना तबाही मचा रहा रहे है भाई साथ बकलोल उत्यारी अब्दूल कलाम ने करवा रहे थे कि जब फोड़ेंगे तो देखेंगे कि घरवा उधिया रहा है कि नहीं तो लोगों को लगा हम मिलिटरी अक्सराइज कर रही है कर रही है सब चीज काम हो गया लेकिन अमरीकवा को कही न कहीं भनक लग गया क्योंकि हर घर में सतियुक से कल्युक तक साले बिभीसर हर जगा मिलते है भारत में कोनों जाके कह दिया वहाँ पर भनक लग गया अमरीका ने उस सेटलाइट की टाइमिंग घटा दी जो घंटों का गैप रहता था वो चंद मिन्टों का गैप रह गया अर फूस दिक करके रह गिया समस्या यही थी भढ़ा गया तो टेंसे नहीं था तब क्या किया गया सेटलाइट वा तो रहेगा तो अटलवेरी वैजपराइट की ठूट था एपी जब्दुलकलाम से लिए इंको टेंसे नहीं था उन्होंने कह दिया अटल वियरी वाज़ पर इसे कि एकाम करते हम हम आगे आँ मई में इसका बम फोर देंगे कोनो दिन में 9 तरीक चाहिए 11 तरीक कोनो दिन हम फोर देंगे तो कहें कि भाई आपको जोह करना है करिये ना हमको मत बताइए हमको बहुत परमाड़ूबम चाहिए बाकी अमरीक वाग कोन ची करेगा हम देख लेंगे आप तो अटल वियरी वाज़ पर इसे खुला छूट मिल गया आप इन्होंने 9 माई 1998 डेट क्या कर दिया डिसाइट कर दो दो दिन किया था नौ माई को भी फिर 11 माई को पहले 11 माई 1998 सकती अंठानवे कोड नाम था जैसे अमरीका का सेटलाइट गुजरा पूरी तरह से कल्कुलेशन हो गया था कि कैसे कैसे होने वाला अमेरिका के सेटलाइट जैसे गुजरा तूरत यहां पे भारत का परमाडू बम को ब्लास्ट किया गया और जैसे ब्लास्ट हुआ तो जो मिलिटरी एक्सराइज कर रही थी उसको तो भेज दिया गया थे दू दिन पहले ही जो बिल्डिंग उल्डिंग बनाई थी खाली प सेटलाइट वा उसका घूम के आ रहा था घूम के आ रहा था अब पकड़ लेता तब क्या होता मान के चलिए पकड़ लेता आप पता चला कि सफले नहीं हुआ है खाली धूआ कर दिया गर्बर हो गया तूरत अटल वियर रिवाच पे को फोन किये पीजद दूलकलाब कि त राजेस्थान में भयानक ऄया है कोई नहीं जाएगाँ ए सबस्श्थान का अब उसका सेटta लाइट आ रहा है तरम भादू हो गया नासा में धूगा यहांपर कही काली वह्त diferencia देखा गिया हर देखा घूम सक्सेशं एक डंप फोर दो, दूग फोर दिया गया, पूरी तरह से सक्सेस हो गया, और ससुरा अमरीका को अभी तक पता है कि वहाँ तुफान आया है, अरे वहाँ दूसर तुफान आया है, अब भारत में कुछ भी कहिए, तो डर तो लगता है वही, अमेरिका बहुत खतरनाट देस, आज हम लो अभात के परधान मंतरी, सब राश्क पती सुक्वु काईल थे, अमरीका क्या करेगा, क्या करेगा, ओके पते नहीं, नो तारीक बीद गिया, दोस तारीक बीद गिया, पते नहीं चला अमरीका को, अटल भी अरिवाच्पी, अब्दुलकराम से पूचे कि महाराजु तुस इसे परमाणु बम निकला, धाम से फोड़े, पता ही नहीं चला, दुसरा, लेकिन भाई, धाल, धाल, पाँच गो फोड़ दीजे करें, तो पता चल ये कि नहीं पता चल, ये डाउट हो गया पाकिस्तान को, जनते का है, हम लोग फोर रहे थे यहां पे, भूकम पारा थे भून किया, अमरीका को कि बकलो लवा, आंधी उन्दी ना उठलो, पोर दिया हूँ परमाणु बम, अमरीका से फोड़ा माथा फोर रहा है अपना, कर आई कि अब का करें हम यहां पे, नासा वालन को गरी आया गिरे, चोट्टा कहीं का, तु लोग को सेटलाइट लगाओ, आई ही लगा हूँ पर, कोंची देख रहा था लोग वहाँ पर, हम तो बोलबे कि यह थे कि उदर दुखा उठाय था, आपने ने बोल ले थी कि आँधी उठा ले हूँ पर, अमरीका आग बबूला हो गया, और तुरत अमेरिका का पर्तिकरिया आया, कि भारत को इसका एक पर्माड़ू संपन्य देश है, भारत को कभी भी अमेरिका इस बात की मानता नहीं देगा, अटल वियर इवाचपेई ने भी तुरत मीडिया के सामने आये, और कहें कि जो चीज हमारे पास है, उसके लिए हमें किसी के प्रमाड़ की कोई आवसकता नहीं है, और जिस द आदेश दिया अपनी सेना को की तयार रहूं, अटल वियर इवाचपेई ने आदेश दिया अब्दुलकलाम को की जो बम हो बनाए है न, दुचार को फोटोकॉपी उसका रेडी रखे, फोटोकॉपी मतलब उसका बना होना के रेडी रखे, क्योंकि सेना की लड़ाई में आर्मी टू आर्मी बहुत दिक्कत हो जागा है, एडवांस है वो बहुत, आज के वक्त में भी हमारा हमतियार वहीं से खरीद किया था, भारत ने भी डिसाइड के लिया कि जो होगा, आपकी परमाड़ वे बम से होगा, अमेरिका भी डर गया कि इससे लड़ना ठीक, नहीं हैं, पकिस्तन वो बम बना की रख ले था, ढरे नहीं फोर रहा थाूंगे, यह घपता तक देखा कि भारत को हम जोर हैं तो हम बोलो देंगे एक काम किईए आप भारत को जो सजा दीजेगा हम भी सजा कट लेंगे अब बहुत पर अबराट पर अंबार्गु अर पर्ति बहते एरफ पर फारत गन कर लैंदिया जो जो जी जरूरत की थी सब चीज पर बहन लगा दिया, भारत की रथ वेवлаस्ता डूब गए, पाकिस्तान की भी रथ वेवस्ता डूब गए, लेकिन भारत को बचा लिया भारत के पच्पन लाख कुसल कारीगार जो बिडेसों में काम करते हैं, आप परतिवन लगाइएग खांगी आभी तो पुरी दुनिया का कारखाने ठफ हो जाएगे क्योंकि हर जगह भारत के वहą वरकर काम करते है और अमेरिका यम को सी लिए वालियोले यॉश्बार होते है वह स्पेसलिस्ट होते है पिर्ट मारता है तो पेंटे मारेगा भारत का Excuse me ministery multi talented होता है Paint मार रहा है उसे काटी ठोक देता है तो बिजिली वाला काम करदे तो हां तारूर घीज देता है multi talented होता है और काम भी बहुत जादे करता है काम ज़ब 5 बिजए कर देगा तो आदमी इस बोरा नीचे उधार देता है इसे बड़ी काम कर देता है, महंती होता है, कोई दिक्कत नहीं है उन समय, खाना नहीं भी है तो कोई दिक्कत नहीं निकालेगा, जो कोई नहीं है, चालू, तो पूरी दुनिया से भारत को पैसे आ रहे थे, पूरी दुनिया भारत में क्या, भारत के हजारों वर्कर, लाखो काम कर रहे थे भारत में पैसे आ रहा था तो हमारी अर्थ विवस्था पर उतना भयानक पर भाव नहीं पड़ा लेकिन पाकिस्तान की अर्थ विवस्था तबाह हो गई इसकी यहां के कोई वर्कर को ले भी नहीं जाता है अरे चोटा कब मार करेगा कोई ठीके नहीं है आपर इस अब इतने बड़े बैल होते हैं से पाकिस्तान वाला अगर पाकिस्तान की एक मोहला से पांच आदमी बीदेश गया है न वहां अच्छा से हसी के डूटी कर रहा है अगर उसके परिवार में यहां जगडा होगा न तो अमरीकवा और थविवस्था बरबाद के दिया लेकिन पाकिस्तान भाई सब हरामियों में नोबल पुरसकार मिलता तो हर साल यही लाता है इसने कहा कि एक काम करते हैं अमेरिका ने हमको ऐसा बरबाद किया है कि परमाडू बम होने के बावजूद हम तडब के रह जा रहे ह हम भी अमेरिका को तड़ पाएंगे यह कहता है न कि हम किसी से खरीद नहीं सकते हैं व्यापार नहीं कर सकते हैं एक काम करते हैं हम परमाडू बमे बेचते हैं सज्राहूत्री को रिया को बेच दिया किंग जोम पगला को देखे हैं उसका टेक्नोलजी पाकिस्तान दिया है सद्धा मुझान को इरान को सबको बेचने लगा कि सारा थियूरी ले आके देखता था कि अईसे इसे परमाडू बम बनता है लिजे 20 क्रोड दीजे अब अगला हिसाब एक महिना तो काटे गा अदमी अगला हिसाब देखें अमेरिका कर रहे पाकिस्तन वा चोट्टा का कर आप परतिबंद हटा दिये अनाई तो हम इसको फेस्बूक पर डाल देंगे अमेरिका परतिबंद हटाया इस बार फार्दा अठा लिया भारत का गिरे उकरा अटाया तो हम रों परतिबंद हटा हूं तो गलती से भी गलती से भी अगर हम लोग जब भी एक दूसरे का अंतराष्टी मंच पर साथ दिये हैं तो दोनों को फायदा हुआ है लेकिन ये चोटा उसको समझ में नहीं आता है अब भी अगर वो सांती से रहेगा न तो बहुत आगे जाएगा और असांती से रहेगा तो एक दम में आगे चल जाएगा परमाडु परिक चर सबन्जागी या कि जो कोई दिखा कहा होता है वोग और भारतं परमाडु संपन है या नहीं है परमाड किया सकता है अब अमरीकश कर दिया भारत। अब कि आपने न्यूक्लियर प्रसार संधी तोड़ा है distintos reporting हमने किसी से संधी मंगाया ही नहीं है, हमारे खुद के वज्ञानीकों ने खुद बनाया है, और ये बात खुद एपीज अब्दूलकलाम ने बोला था, कौँची बोलता है चुराए हम बनी ले, बताए कुछ से बनता है, का कि आचा ठीक है, ये नहीं है, लेकिन आपने युरेनियम तो चोरी से मगाया है, हमारे केरल में जादू गोडा की खान जारखंट से निकलता है, उसी से हम बनाये हम किसी से भीक नहीं मांगे हैं, हम हिंदुस्तानी हैं लोग यहाँ पे, भीक में तो हमें कुछ भी नहीं चाहिए तो NSG कहा कि अभी तब कहा कि आप कौंची पे मुकदमा ठोपे तब इसमें ठोप दिया भारत आपने परमाडू परिछड किया क्यूं है भारत ने ये मुकदमा जीत लिया जनते हैं कईसे कहा कि कईसे हमने तो कोई नियमे नहीं तोड़े हैं CTBT काता है आप पानी में नहीं फोड़ सकते हैं जमीन पर नहीं फोड़ सकते हैं हवा में नहीं फोड़ सकते हैं हम जमीन के अंदर भारत ने कहां पोड़ा था जमीन के अंदर तो भारत को उस समें हर चीज साथ दिया था बुद्धी विवेक बल सक्ति सब रहना चाहिए तब नहीं हो सकता है, अब भारत को नाह नहीं सकते है, वो गया जमाना जब हमारे उपर किसी का सासन हुआ करता था, आज भी भारत में बस जाती पात खतम हो जाए, उच नीच पे लड़ना खतम हो जाए, और कॉंग्रेस, बीजेपी, हई पार्टी, हव पार्टी मतलब नेतागीर खतम हो जाए, तो सोचिए ना हमारे पास कमी किस चीज़ की है, है कि नहीं, नेतागीरी तो सॉल्व हो सकता है, UPSC का एक्जाम कंपलसरी कर दीजे, नेता बनने के लिए, काम खतम, तुरह तो कातम हो जाए, काम, आप इसको समझ में आगया कि नहीं, लाइव अले सब लो सम देंगे लोटष